हे गाइस, कैसे हैं आप लोग? यार हम दो खास किस्म के exponents आपके लिए लेकर के आए हैं। आप मुझे बताएं, वीडियो को पॉज करें, सोचें कि क्या ये दोनों क्वांटिटीज सेम हैं क्या? कहने का मतलब इसको सिंप्लीफाई करके और इसको सिंप्लीफाई करके सेम वैल्यू आ रही है क्या? सोचिए जरा, और उसके बाद फिर मेरा सोल्यूशन देखिएगा, ठीक है। बड़ी मस्त यहाँ पे दो क्वांटिटीज लिखी हुई हैं। यहाँ पे देखिए कोई ब्रैकेट नहीं है, यहाँ पे देखिए ब्रैकेट यहाँ पे लगाई गई है, है ना, two power two power two power two. जब इस तरीके की यहाँ पे है ना एक, एक नंबर पे पावर, फिर उसके ऊपर पावर, फिर ऐसे करके है ना कई सारी पावर्स इन्वॉल्व हों, तो दोस्तों टॉप टू बॉटम सोल्व होती हैं पावर्स, ठीक है ना। तो टू पावर टू है ना, पहले ये सिंप्लीफाई होगी, तो टू पावर टू हो गया फोर, फिर top to bottom two power four, two power four हो गया सिक्सटीन, और टू पावर सिक्सटीन को हम लास्ट में लिख देंगे, आ, इसको सिंप्लीफाई करके आता है six five five three six. Clear है? तो हमने इस वाली क्वांटिटी की वैल्यू देख ली सिंप्लीफाई करके six five five three six. अब बारी है इस एक्सपोनेंट की। यहां पे ब्रैकेट लगी हुई है, और जब ब्रैकेट लगी हो तब रूल ये है कि जो ब्रैकेट है ना मेरी ब्रैकेट, ब्रैकेट के आजू बाजू की पावर्स मल्टीप्लाई करते हैं, है ना। ब्रैकेट के इस तरफ वाली पावर टू है और इस तरफ वाली पावर टू पावर टू है, ठीक है। ब्रैकेट के आजू बाजू की पावर को मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है। तो यहां पे ये पावर टू थी और ये पावर टू पावर टू थी, दोनों को कर दिया मल्टीप्लाई, ठीक है। तो टू पावर टू मेरा फोर हो गया, फोर इंटू टू एट हो गया, तो ये हो गया टू पावर एट। कितना हो गया? टू पावर एट। और टू पावर एट होता है मेरा कितना होता है जी? टू फिफ्टी सिक्स। अरे गजब बात हो गई ये तो। इसका मतलब ये हो गया कि ये वाली जो क्वांटिटी है और ये वाली जो क्वांटिटी है दोनों डिफरेंट क्वांटिटीज हैं। ये छोटी है, ये बड़ी है, है ना। लार्ज वैल्यू लार्जर वैल्यू को रिप्रेजेंट कर रही है, ये एक छोटी वैल्यू को रिप्रेजेंट कर रही है, ठीक है। ये वाली क्वांटिटी दोस्त मेरे बड़ी थी इससे, ठीक है। तो आपको I hope यहाँ पे आ, ये जो एक्सपोनेंशियल क्वांटिटीज हैं आ, इनमें ब्रैकेट की इंपॉर्टेंस यहाँ समझ आई होगी, ठीक है ना। तो ब्रैकेट लगाने से, ब्रैकेट लगाने से यहाँ जो सीन बन रहा है वो सीन बदल जाता है और यहाँ एक डिफरेंट सीन क्रिएट हो जाता है exponents में। I hope ये बात आपको समझ आई होगी, अच्छी लगी होगी।